मान्य अद्यक्षा महोदया आज मैं सदन को एक कहानी सुनाना चाहता हूँ कहानी का शीर्शक है चोथी पास राजा आपने बच्पन में राजा रानी की बहुत कहानिया सुनी होंगे मेरी कहानी में रानी नहीं है बस राजा है ये कैसे राजा की कहानी है अद्यक्षा महोदया जो अनपड था चोथी पास था बेहद अहंकारी था बहुत अहंकार था बहुत जादा और पैसे की इतनी हवस थी इतना भरष्टाचारी था इतना भरष्टाचारी राजा था ये एक महान देश की कहानी है एक बहुत महान देश था कई हजार साल पुराना देश उस देश में एक गाउं में एक बहुत गरीब परिवार में एक बच्चे का जनम हुआ जब बच्चे का जनम हुआ तो जोच्छी ने कहा गाउं में जोच्छी होते हैं आते हैं वो पत्री बनाते हैं जोग्षी ने कहा माई तेरा लड़का बड़ा होके बहुत बड़ा सम्राट बनेगा माई को यकीन नहीं हुआ मेरा इतने गरीब हूँ मैं कहां से मेरा बेटा सम्राट बनेगा तो उसने का नहीं तेरे बेटे के ग्रह बताते हैं तेरा बेटा बहुत बड़ा संवराट बनेगा बेटा धीरी धीरे बड़ा होने लगा स्कूल गाउं का ही स्कूल था स्कूल जाता था उसका पढ़ने वढ़ने में मन नहीं लगता था तो चौथी के बाद उसने किसी तरह से चौथी करी, चौथी के बाद उसने स्कूल छोड़ दिया गाउं के पास एक रेलवे स्टेशन था तो घर का खर्चा चलाने के लिए वो लड़का वाँ स्टेशन पर चाय देशता था लड़के को भाशन देने का बड़ा शोक था सारे गाउं के लड़कों को एकथा कर लेता, आसपास के गाउं के पर एकथा कर लेता, सामने वो खाट डाल लेता, उस पर चड़ जाता और भाशन देता देरे देरे आसपास की गाउं के लड़के भी करते हो गए जिस में जिस भी जीज में भाशन देता है एक बार शुरूव जाता तो बंदी नहीं होता अब जोट्शी ने कहा था लड़का बड़ा हुआ बड़ा होके एक दिन उस महान देश का वो राजा बन लिया पूरे देश में उसका नाम होगया चौथी पास राजा लोग उसको चौथी पास राजा कहते थे अब उसे आता जा तो कुछ था नहीं पड़ा लिखा था नहीं अफसर आते हैं कुछ खुछ अंगरीजी में चपर चपर करते हैं उसको समझ नहीं आता अफसर जो मर्जी उसस उसे साइन कराके ले जाते, जो मर्जी उससे साइन कराके ले जाते, अब वो कुछ पूछे अफसरों से तो उसे भी शरम आती थी, कि मैं ये में पूछूँँगा तो उनको लगएगा अनपड़ा आदमी है, पता चल जायेगा, तो उसके भी दिल में ये रहता था यार, मैं पूछूँ ना पूछूँ पता नहीं किस किस चीज पर उसने चौथी पास राजा ने साइन कर दिये, फिर धीरे धीरे राजा को ये बुरा लगने लगा, यार ये मेरे को चौथी पास चौथी पास कहते हैं, तो उसने एक फरजी डिगरी बनवा ली, कहीं से फरजी डिगरी बना के ले आया M.A. की, बुला मैं M.A. हूँ, तो लोगों को लगा यार ये तो ठीक नहीं है, ये तो फरजी डिगरी हम बना के ले आया हमार हरा राजा, तो लोगों ने RTI डाली, जो RTI डालता उस पे 25,000 उपे जुर्माना, आपके नेता की बात नहीं कर रहा है, आप लोग भी हस सकते हो, तो जो RTI डाले उसको 25,000 उपे का जुर्माना, एक दिन कुछ लोग गए चौथी पास राजा के पास, बोले जी एक बड़ा धासू आइडिया लेके आया है, बोले बताओ, बोले जी नोट बंदी कर दो, रष्टाचार खतम हो जाएगा देश से, तो उसने कुछ पूछा, उसे कुछ समझ नहीं आया राजा को क्या कह रहे हैं क्या नहीं पर उसे लगा यार कुछ धासू आइडिया होगा, उसने एक दिन रात को आठ वजे टीवी चैनल पे जाके नोट बंदी कर दी, वहला सारे नोट बंद, पूरे धेश में हाहा कार इंदर, लोगों ने जाके उसको गाए, जी नोट बंदी कर दो, अतंकवाद खतम हो जाएगा, ना अतंकवाद खतम होगा, ना भश्ताचार खतम होगा, देश बरबाद हो गया, वह महान देश जिसका वह राजा बनाता, वह देश, दस साल, पंदरा साल, बीस साल पीछे च और दो, अब उसको कुछ हकल नहीं थी राजा को, अनपड राजा था, उसने साइन कर दिये, तीन काले कानून पास हो गए किसानों के, पूरे देश के किसान सड़कों पे, जगए जगए मोर्चे, साड़े साथ सो किसानों की मौत हो गई, एक साल पंदर, पंदर में राजा को वो कानून वापस लेने पड़े, धीरे धीरे देश की समस्याएं बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, क्योंकि राजा एरे गेरे, इससे पहले एक और राजा आया था, मुहम्मद बीन तुगलक, वो भी ऐसी करता था, कभी उसने देश की राजभानी बदल द पता नहीं कितने दिन रहूंगा, तो उसके गरीबी में जो जीवन उसने जिया था, उसे लगाया और पैसे तो कमाने चाहिए, पैसे कैसे कमाऊंगा तो, जनता आप में छवी खराब होगी, तो उसने अपने एक दोस्त को बुलाया, और उस दोस्त को बोला कि, ऐसा करते हैं कि, मैं तो राज़ा हूँ, सारे सरकारी ठेके तेरको दिलाओंगा, सारी कमपनिया तेरको दिलाओंगा, सरकारी पैसा तेरको दिलाओंगा, नाम तेरा, पैसा मेरा, तेरको पूरे, उस पे 10% कमिशन तेरको मिलेगा, सारा पैसा मेर दोस्त मान गया दोस्त को क्या था दोस्त मान गया उसके बाद दोनों ने मिलके जो देश को लूटा जो देश को लूटा जो देश को लूटा सबसे पहले वो दोस्त आया बोला सर सबसे पहले बैंकों को लूटते हैं बोला वो कैसे यार बैंकों को लूटेंगे तो ये तो खीक नहीं है बोला नहीं ऐसे करते हैं आप किसी बैंक के चेर्मेन को बुलाओ उसको बोलो कि वो मेरे को लोन देगा बोला यह वीया। इसको लोन दे, मैं तो मर जाओंगा, फद जाओंगा, बहुग गया, तो फिर उन्होंने ढूंड ढांड के एक ऐसा चेर्में चुना, जो कि सरासर रश्टाचारी जिसके उपर दस फाइलें खुली हुई जिसके उपर दस केज चल रहे हैं, उसको बुलाया, उले देख तेर को चेर्मेन बना रहे हैं, अब तू दस हजार करोड रुपए दे दे इसको, ने तो तेर को जेल भेजेंगे, जेल जाना है कि पैसे दे रहा है, उसने गा माई माई वाप मैं जो कहोगे जहां कहोगे साइन कर दूंगा, उसने दस हजार करोड रुपए का लोन उसके दोस्त को दे लिया, ऐसे करते करते लाख दो लाख करोड रुपए उन्होंने बैंकों से लूट लिये, राजा ने, चौती पास राजा ने और उसके दोस्त ने मिलके दो ढ़ाई लाग करोड रुपए बैंकों से लूट लिये अब बैंकों से पैसा लूटने के बाद उन्होंने देश को खरीदना चालू किया सबसे पहले उन्होंने देश के एरपोर्ट खरीदे पहले छे एरपोर्ट खरीदे फिर उन्होंने बिजली कमपनियां खरीदी फिर उन्होंने बिजली के दाम बढ़ा दिये पूरे देश के अंदर फिर उन्होंने सी पोर्ट खरीदने चालू कर दिये फिर उन्होंने ख़दाने ले ली फिर इन्होंने पुलिस को भेज भेज के जो लोगों की पुलीस को भेज भेज के जो लोगों Síak nights and Eagle कोगों lle पहले गैस चार सो रुपए सिलिंडर होती थी चौथी पास राजा के आने के बाद 1100 रुपए सिलिंडर हो गई तो पहले पेट्रोल 71 रुपए होता था 97 रुपए हो गया पहले डीजल 57 रुपए होता था 90 रुपए लीटर हो गया जब पेट्रोल के दाम बढ़ गए डीजल के दाम बढ़ गए तो सारी चीजों के दाम बढ़ गए देश पेंदर हाहाकार मच गया सब चीजों पर इसने और इसके दोस्त ने कब जाए दूद पहले 46 रुपे होता था 66 रुपे लीटर हो गया बच्चों को माएं दूद पिलाने लाएक नहीं बची घरों के अंदर छोटे छोटे बच्चों के दूद छीन लिए इसने राजा ने सरसों का तेल 90 रुपे लीटर होता था दोसो 14 रुपे हो बताओ धीरे धीरे पूरे देश में हाहाकार मच गया लोग अब राजा के खिलाफ वाज उठाने लिए लोग उसके खिलाफ बोलने लगे तो राजा ने कह दिया जो मेरे खिलाफ बोलेगा पकड़ के जेल में डाले एक के बाद एक, एक के बाद एक, राजा ने लोगों को पकड़ पकड़ के जेल में डालने शुरू कर दिया, किसी ने राजा का काटून बना लिया, उसको भी जेल में डाल दिया, किसी टीवी चैनल वाले ने राजा के खिलाफ लिख दिया, उसको भी पकड़ के जेल में डा राजा ने पकड़ पकड़ के उसने चौत ही पास राजा ने सब को जेल में डालना चालू कर दिया एक महान देश कहां से कहां पहुंच गया उसी देश के अंदर एक छोटा सा राज्य था उस राज्य का एक मुख्य मंत्री था उनके चेहरे पे भी स्माइल आ गई उनके चेहरे पे भी उमीद की किरंच आ गई वो मुख्य मंत्री अपने लोगों का खुब ख्याल रखता था वो मुख्य मंत्री कट्टर इमानदार था वो मुख्य मंत्री कट्टर देश भक्त था वो मुख्य मंत्री वो मुख्य मंत्री पढ़ा लिखा था उस मुख्य मंत्री ने अपने लोगों को महंगाई से छुटकारा दिलाने के लिए बिजली मुफ्त कर दी भाई साब उसके बाद तो चौथी पास राजा पागल हो गया उसने बुला के जो हड़काया उस मुख्य मंत्री को कि तेरी हिम्मत कैसे हुई उसे लगा राजा ने तो सारी बिजली कंपनियों पर कब्जा कर रखा था उसे लगा अगर ये बिजली मुफ्त करने लग जया तो बाकी देश में तो मेरा बेड़ा गर्क मेरी बिजली कंपनिया लुट जाएंगी ऐसे कैसे चलेगा उसने उसको का खबरदार तो बिजली मुफ्त कर दीड़े दीडे दीड़े उस मुख्य मन्तरी ने अपने गरीबों के स्कूल ठीक करने चालू कर दीए तो राजा ने उसको बुला कि और अरकाया राजा बुला ये क्या कर रहा है तो स्कूलों के बच्चों को बढ़ाता है तो स्कूल खोल रहा है ये बंद कर ये सब ये नहीं चलेगा इस देश्ट पर उन्हीं माना मुख्यमंतरी ने सब के इलाज मुफ्त कर दिया सब के लिए शांदार महला क्लीनिक खोल दिये विलाज मुफ्त कर दिया राजा तो बिलकुली पागल हो गया धीरे धीरे जंदा को पता चला कि राजा कैसा है एक दिन लोगों ने उस राजा को उखाड के फेंक दिया और लोगों ने एक किसी इमानदार और देश भक्त आदमी को महां बिठा दिया और उनकी सब कारा आप और उसके बाद देश से महंगाई खतम हुई और देश रात दूली चौगनी तरक्ति करने लगा तो जैसे हम बच्पन में सुना करते थे moral of the story का मतलब भई इस कहानी में क्या प्रेरना मिलती है इस कहानी से ये प्रेरना मिलती है कि अगर आपके देश में महंगाई है आपके देश में समस्याई है आपके देश में सब कुछ गड़बड चल रहा है तो सबसे पहले जाच परक के देखो आपका राजा अनपड तो अगर आपके देश में सब गड़वर चल रहा है बेरोजगारी है तो बहुत सारी समस्यां है ज़र आप देखो राजा आपके राजा को कोई दोस्त तो नहीं है अगर है तो सबसे पहले अपने राजा को खाड़ के फेको नहीं तो आपकी समस्याओं का कोई समधान नी होगा आपकी समस्याओं का कोई समधान नी होगा वो पड़ा करते थे अंधेर नगरी चौपट राजा सवासेर बाजी सवाजेर खाजा बहुत बहुत शुक्रिया जो इसके विरोध में नहीं है वो ना कहे हाँ पक्ष जीता हाँ पक्ष जीता संकल्प स्विकारुआ सदन को सदन को अनिश्चित का